दोस्तों देखिए, जिस बात का डर था वही हुआ और देखिए भीम आर्मी सह आज़ाद समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चंद्रशेखर आज़ाद जी नगीना लोकसभा सीट पर चुनाव जीत चुके हैं, जिसकी औपचारिक घोषणा होना बाकी है और वो भी औपचारिक घोषणा दोस्तों चार जून को हो जाएगी, यानी कल जो है औपचारिक भी घोषणा हो जाएगी कि चंद्रशेखर आज़ाद जी कितने लाख वोटों से नगीना लोकसभा सीट पर चुनाव जीतने जा रहे हैं। लेकिन इस कड़ी में आपको बता दूं कि देखिए चंद्रशेखर आज़ाद जी जीतने के साथ साथ बहन कुमारी मायावती जी का भी रिकॉर्ड जो है इस लोकसभा के चुनाव में तोड़ते हुए नजर आ रहे हैं। देखिए बहुजन समाज पार्टी के सुप्रीमो बहन कुमारी मायावती बहुत ही बड़ी दिग्गज नेता है, इसमें कहीं दो राय नहीं है। और बहन जी जो काम लोगों के बीच में जाकर कर दिए हैं, उत्तर प्रदेश जैसे बड़े राज्यों में चार चार बार मुख्यमंत्री का कमान संभाल कर जिस तरीके से शोषितों और वंचितों के लिए पूरे बहुजन समाज के लोगों के लिए ने बहन मायावती ने जो काम किया है वो काम आज तक मुख्यमंत्री कोई नहीं कर सका है। इस कड़ी में आपको बता दूं कि देखिए बहन जी बड़ी नेती नेत्री हैं और उसकी तुलना तो चंद्रशेखर आज़ाद से नहीं की जा सकती है। लेकिन देखिए एक सच जो हम सबको एक्सेप्ट करना चाहिए, राजनीति में बहन कुमारी मायावती कितनी बार असफल हुई हैं और कितनी बार असफल होने के बाद बहन मायावती जी सफल हुई हैं और चंद्रशेखर आज़ाद जी पहले ही दफ़ा में जो है चुनाव में बाजी मारते हुए नजर आ रहे हैं। और ये कहा जा रहा है कि देखिए इस बार बहन कुमारी मायावती को भी रिकॉर्ड को चंद्रशेखर आज़ाद जी तोड़ने जा रहे हैं। आखिर चंद्रशेखर आज़ाद जी बहन मायावती के रिकॉर्ड को कैसे तोड़ने जा रहे हैं, उसको आपको क्रम से बताऊं उससे पहले नए दर्शकों को अपना परिचय दे देता हूं। नमस्कार, मैं नरेंद्र बसंत हूं और आप Jantantra Khabar देख रहे हैं। देखिए बहन जी जो है कई बार लोकसभा के चुनाव लड़ी, लेकिन वो चुनाव हार गई और वो चौथी बार में लोकसभा का चुनाव जीती। लेकिन वो तीन बार कहाँ कहाँ लोकसभा सीट से और कब कब जीती और कौन कौन प्रत्याशी बहन मायावती जी को हराने का काम किए और चंद्रशेखर आज़ाद आखिर रिकॉर्ड कैसे तोड़ पा रहे हैं। तो देखिए आपको बता दूं कि बहन मायावती ने सन उन्नीस सौ चौरासी में ही यूपी के मुजफ्फरनगर जिले की जो ये सीट है कैराना संसदीय सीट, यहाँ से पहली बार बहन मायावती जी ने संसदीय लोकसभा सीट जो है कैराना संसदीय लोकसभा सीट पर चुनाव लड़ा और इस चुनाव में बहन मायावती जी को सिर्फ चौवालीस हज़ार चार सौ पैंतालीस मत प्राप्त हुआ और इस चुनाव में वे कांग्रेस और लोक दल के बाद तीसरे स्थान पर बहन मायावती जी का स्थान था। तो उन्नीस सौ चौरासी के लोकसभा के चुनाव में यानी जो कैराना लोकसभा संसदीय जो सीट था उस सीट पर बहन मायावती जो उन्नीस सौ चौरासी में पहली बार लोकसभा का चुनाव लड़ी थी और वो चुनाव हार गई थी। उसके बाद बता दूं कि एक बार फिर उन्नीस के लोकसभा का चुनाव हुआ और इस चुनाव में बहन मायावती ने अपना चुनाव क्षेत्र बदला और बिजनौर लोकसभा सीट से बहन मायावती ने चुनाव लड़ने का काम किया। लेकिन अफसोस, इस बार भी बिजनौर लोकसभा सीट में बहन मायावती को कुल पैंसठ हज़ार वोट मिले और पैंसठ हज़ार वोट मिलने के बाद आपको बता दूँ कि बहन मायावती की तुलना में मीरा कुमार जो हैं वो जो है लगभग पाँच हज़ार वोटों से बहन मायावती को परास्त करके आगे आई और मीरा कुमार जो है जीतने का काम की थी। आपको बता दूँ कि जो बिजनौर लोकसभा सीट उन्नीस सौ पचासी में चुनाव हुआ था, वहाँ से मीरा कुमार विजयी हुई थी और दो नंबर पर बहन मायावती जी थी और तीसरे नंबर पर रामविलास पासवान जी थे। तो मीरा कुमार जो है, आपको बता दूँ कि बहन मायावती को और चिरा जो रामविलास पासवान है इनको हराकर जो है पहले नंबर पर मीरा कुमार जी बहन मायावती की तुलना में पाँच हज़ार वोटों से जीत कर अपनी ऐतिहासिक जीत जो है दर्ज कराई थी। तो आपको बता दूँ कि दूसरी बार भी जो संसदीय लोकसभा का चुनाव था बिजनौर से, वहाँ पर बहन मायावती जो है हार गई थी। और हार का कारण था कि देखिए बिजनौर में दलित जो वोट बैंक वो तीन जगह बट गया था। पहला जो है बहन मायावती में, दूसरा मीरा कुमार और तीसरा जो है रामविलास पासवान में। और तीन जगह दलित वोट बैंक जो है बटने के वजह से बहन मायावती जी को हार का सामना करना पड़ा। हालांकि बहन मायावती जो है, आपको बता दूं कि मीरा कुमार के बाद दूसरे नंबर पर ये प्रतिद्वंदी के रूप में थी। उसके बाद बता दूं कि तीसरी बार उन्नीस सौ सतासी के जो संसदीय चुनाव था, उपचुनाव था, जो कि हरिद्वार संसदीय सीट से चुनाव हो रहा था उपचुनाव का, तो आपको बता दूं कि जो संसदीय उपचुनाव था हरिद्वार से, वहाँ भी बहन मायावती ने जो है लगभग लगभग उनको एक लाख नवासी हज़ार मत मिला था और इनको एक लाख नवासी हज़ार ये मत पाकर दूसरे नंबर पर ये रहीं। और तीसरे नंबर पर आपको बता दूं कि रामविलास पासवान जी रहे। तो दोस्तों आपको बता दूं कि देखिए बहन जी जो है उन्नीस सौ चौरासी में मुजफ्फरनगर के कैराना संसदीय लोकसभा सीट पर लड़ी और वो चुनाव हार गई। उसके बाद बहन मायावती जो है बिजनौर लोकसभा सीट से उन्नीस सौ पचासी में लड़ी और यहाँ भी मीरा कुमार से वो चुनाव हार गई। उसके बाद तीसरी बार आपको बता दूं कि हरिद्वार लोकसभा जो है संसदीय उपचुनाव में लड़ी और वो भी जो है वहाँ से चुनाव लगभग एक लाख नवासी हज़ार मत पाकर भी बहन मायावती जो है चुनाव हार गई थी। लेकिन दोस्तों आखिरकार हार के बाद बहन मायावती ने उन्नीस सौ नवासी में लोकसभा सीट में एक बार फिर बहन मायावती ने अपना चुनाव क्षेत्र बदला और ये वही क्षेत्र था जो चार वर्ष पूर्व चार वर्ष पहले जो है उन्नीस सौ में रहा, यानी बिजनौर लोकसभा सीट। और बहन मायावती को बिजनौर लोकसभा सीट में जब उन्नीस सौ नवासी में चुनाव लड़ी तो उनको एक लाख तिरासी हज़ार वोट मिला था और वोट एक लाख तिरासी हज़ार वोट पाकर बहन मायावती जो है जो है पहली बार आपको बता दूं कि बिजनौर लोकसभा सीट से जीतने का काम किया। और उस वक्त दोस्तों नगीना जो लोकसभा सीट है जहां से चंद्रशेखर आज़ाद जी चुनाव लड़े, वो उस वक्त नगीना लोकसभा सीट बिजनौर में ही था। तो आपको बता दूं कि देखिए उन्नीस सौ चौरासी में बहन मायावती जी कैराना लो, कैराना लोकसभा सीट से लड़ी, वो हारी। बिजनौर से उन्नीस सौ पचासी में लड़ी, वो हारी। हरिद्वार से उन्नीस सौ सतासी में लड़ी, उपचुनाव में वो हार गई। लेकिन चौथी बार में बहन मायावती जी ने उन्नीस सौ उन्नीस सौ नवासी का जो लोकसभा का चुनाव हुआ बिजनौर लोकसभा सीट पर, यहाँ पर बहन मायावती ने जीतने का काम किया था। तो आपको बता दूं कि देखिए बहन मायावती ने तीन बार चुनाव लड़ा और चौथा बार जो चुनाव लड़ा, चौथी बार में तीनों बार में बहन मायावती जी हारी और चौथा बार जो चुनाव लड़ी बहन मायावती जी चौथी बार में जो है बम्पर वोटों के साथ चुनाव जीती। लेकिन आपको बता दूं कि बहन मायावती के तुलना की अगर बात करें चंद्रशेखर आज़ाद को, तो देखिए भीम आर्मी चीफ शाह आज़ाद समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चंद्रशेखर आज़ाद जी पहली बार नगीना लोकसभा सीट से चुनाव लड़े और चंद्रशेखर आज़ाद जी बिल्कुल बढ़त स्थिति में है। और ये कहा जा रहा है कि एग्जिट पोल हो चाहे बहुजन मीडिया का जिस तरीके से एग्जिट पोल आ रहा है, जो ग्राउंड रिपोर्ट आ रहा है, उसके मुताबिक चंद्रशेखर आज़ाद जी चुनाव जीत रहे हैं, उसकी सिर्फ औपचारिक घोषणा बाकी है। तो दोस्तों चंद्रशेखर आज़ाद जी नगीना लोकसभा चुनाव लोकसभा सीट पर चुनाव जीतने के साथ साथ बहन मायावती जी को भी रिकॉर्ड को तोड़ने जा रहे हैं, क्योंकि बहन मायावती तीन बार चुनाव लड़ी हैं, वो हार गई और चौथी बार में वो जीतने का काम किया। लेकिन चंद्रशेखर आज़ाद ने पहली ही दफ़ा में नगीना लोकसभा सीट से चुनाव लड़ा और वो जो है बिल्कुल इस बार विजय पताका फहराते हुए नजर आ रहे हैं। और एक कहा जा रहा है कि बहन मायावती को भी रिकॉर्ड को चंद्रशेखर आज़ाद ने तोड़ दिया है और चंद्रशेखर आज़ाद पहले ही लोकसभा सीट पर जो है चुनाव लड़े, पहला ही लोकसभा चुनाव लड़े नगीना लोकसभा सीट पर, और दलितों का और मुसलमानों का एक तरफा वोट चंद्रशेखर आज़ाद के पार्टी आज़ाद समाज पार्टी के चुनाव चिन्ह केतली पर पड़ा और चंद्रशेखर आज़ाद जी बम्पर वोट से जो है नगीना लोकसभा सीट पर चुनाव जो है जीतते हुए नजर आ रहे हैं। और ये कहा जा रहा है दोस्तों कि चंद्रशेखर आज़ाद जी बिल्कुल उनकी औपचारिक घोषणा होना बाकी है, जो चार जून को हो भी जाएगी। लेकिन जिस तरीके से दोस्तों चंद्रशेखर आज़ाद और जो बहन मायावती हैं, दोनों बहुजन समाज के जो समाज है उसका नेतृत्व करते हैं और दोनों जो है संविधान और लोकतंत्र के पक्ष में ही बात करते हैं। तो ये कहा जाता है कि देखिए, जिस दिन दोनों लोग एक साथ हो गए उस दिन जो है किसी भी पार्टी के अलायंस की जरूरत नहीं पड़ेगी और उस दिन चंद्रशेखर आज़ाद और बहन मायावती के मिलने से अच्छी खासी लोकसभा का सीट हो या फिर जो विधानसभा के सीट है, अच्छी खासी वोट जो है वोट प्रतिशत से इन तमाम दोनों लोग जो जीतने का काम करेंगे। लेकिन जिस तरीके से दोस्तों बहन मायावती को भी रिकॉर्ड को चंद्रशेखर आज़ाद ने तोड़ दिया और पहले ही दफ़ा में चंद्रशेखर आज़ाद चुनाव जीतने का काम कर रहे हैं, जबकि बहन मायावती ने चार बार चुनाव लड़ा जिसमें तीन बार वो हार गई और चौथी बार में उनकी जीत हुई। तो क्या आपको ये नहीं लगता कि बहन मायावती जी को भी रिकॉर्ड को चंद्रशेखर आज़ाद जी तोड़ दिए हैं? फिलहाल चंद्रशेखर आज़ाद के विजय घोष की फताका अभी से ही फहराना शुरू हो चुकी है और लगातार लोग एक दूसरे के साथ खुशी को सेलिब्रेट कर रहे हैं, मिठाइयाँ बांटी जा रही है, जिसको आप कैसे देखते हैं कमेंट कर दीजिए। बहन मायावती को चंद्रशेखर आज़ाद जी रिकॉर्ड को तोड़ते हुए नजर आ रहे हैं, इसको आप कैसे देखते हैं कमेंट कर दीजिए।